नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विजय कुमार, आप देख रहे हैं Comics Pitara चैनल को। तो चलिए दोस्तों, raj comics में nagraj की इस शानदार स्टोरी को शुरू करते हैं, जिसका नाम है Bakora ka jaadoo। आप देख सकते हैं इसका कवर पृष्ठ जो कि कुछ इस तरह का है। ओके, लगभग ढाई हजार वर्ष पूर्व मध्य रूस में फैला था खूनी घुड़सवार सीथियनों का आतंक। पूरे विश्व में गूंजेगी सीथियनों की हत्यारी तलवारों एवं सोने के आभूषणों की झंकार। एक मान्यता थी कि जो सीथियन जितना अधिक लूटपाट एवं हत्याएं करता, उतने बड़े सम्मान का अधिकारी बन जाता। <laughs> मेरे पास है दुश्मनों की सबसे ज़्यादा खोपड़ियाँ, इस वर्ष मुझे मिलेगा सीथियन हत्यारा सम्मान। जिनकी क्रूरता की ये हद थी कि किसी सीथियन राजा की मृत्यु पर उसके साथ सैकड़ों घोड़े, पचासियों सेवक और सेविकाएं गला घोंटकर सोने के बर्तनों के साथ मकबरे में दफना दिए जाते थे। बाद में सीथियनों से भी क्रूर एवं जालिम सोरमेट्टा कबीले से संघर्ष के कारण सीथियन पूरी तरह से नष्ट हो गए। और आज हजारों वर्ष बाद बीसवीं सदी में अगर सीथियन घुड़सवार खजार में दिखाई पड़े तो किसी आश्चर्य नहीं होगा। खजारवासी, जिन्हें खजार कहा जाता है, उस धूल भरी आंधी को विस्मय से देख रहे थे। सैकड़ों घुड़सवारों का काफिला लगता है ये तो। हजारों बरस पहले इसी तरह सीथी-, सीथियन घुड़सवार आते थे मौत की आंधी बनकर, और सुना है बेहद खौफनाक हत्यारे थे सीथियन। अक्ल सठिया गई है क्या बुढ़ऊ? सीथियन हजारों वर्ष पूर्व भी तबाह हो चुके हैं, तो फिर ये घुड़सवार कौन है, दुश्मन या दोस्त? खजारों के दिल तेजी के साथ धड़कने लगे थे। धूल भरी आंधी छटी, सीथियनों को पहचान कर चीख पड़ा कोई। सीथियन, खूनी सीथियन है ये, इतिहास से निकलकर बाहर आ गए हैं सीथियन। उफ। सीथियन दल का राजा बुलगार, लूट लो पूरे खजार को। सैकड़ों के संख्या में टिड्डी दल की तरह फैल गए सीथियन खजार के चप्पे चप्पे पर। लूटो लूटो। पूरे नगर पर कब्जा कर लिया था जालिमों ने। खजारों में दहशत मचा दी थी। सीथियन लूटते हैं सिर्फ सोना। नहीं, सोने के अलावा सीथियनों को एक और प्यास थी, खून की। ताज़ा और गर्म लहू मदिरा में मिलाकर पीते हैं हम। बुलगार की मस्क मदिरा एवं रक्त से छलक उठी। वाह, अब आएगा मदिरा पान का असली मजा। ऐसा कत्लेआम सभ्य दुनिया के इतिहास में कभी ना हुआ होगा। इस बार मुझे हासिल करना है सीथियन किलर अवार्ड।
ऐसी लूट कभी ना हुई होगी। सारा सोना ले लो पर मुझे बख्श दो। नहीं, सोने के साथ मुझे चाहिए तेरा सिर भी, क्योंकि जिस पे होते हैं क्योंकि जिस जिस पे होते हैं सबसे ज़्यादा सिर, उसी सीथियन को सरदार बनाकर भेजता है। बुलगार अपनी सेना के साथ लूटपाट पर। पाँच हजार की आबादी थी खजारों की और छः हजार की संख्या थी सीथियनों की। <laughs> अब हम सबने जो सिर काटे हैं उनकी गिनती होगी और विजेता ही बनेगा अगली लूट का सरदार। रूस में सोना सिर्फ बुलगार के पास ही मिलेगा। <laughs> पूरे खजार को कंगालिस्तान बना दो। गिनती हुई और विजेता बना अगली लूट का सरदार। एक के बाद एक नगरों एवं कस्बों को लूटता चला गया सिथियनों का वो काफिला। कानून के रक्षक इस फौज के आगे बुरी तरह असफल हुए। धड़ाम, उफ, बारूदी तीरों की वर्षा, रेट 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 रेट। रूसी जासूसी एजेंस एजेंसी केजीबी यानी कोमितेत गोसुंदरस्त वेनोई बेजोपास्तोनोस्ती यानी सोवियत राज्य सुरक्षा समिति के चीफ आद्रिपो। आज तक पता नहीं चल पाया कि हजारों साल तक लुप्त प्राय रहने के बाद खूनी सीथियन एकाएक फिर कहाँ से पैदा हो गए। आद्रिपो के सामने बैठे थी केजीबी के जहीन जासूस सुसन। सुसन, केजीबी के कई जासूस लापता हो गए इस मिशन पर, लेकिन सुसन आपको ये केस हल करके दिखाएगी। सुसन निकल पड़ी सीथियनों की तलाश में। इधर सीथियन घुड़सवारों की फौज निकल पड़ी थी अपनी अगली लूट के लिए। बुलगार की आंखों से लहू सा टपक रहा था। आज हमारा शिकार होगा बुखारा और बुखारा के सोने के व्यापारी। सोना, सोना। बुखारा में प्रवेश किया सीथियनों ने। सीथियन घुड़सवारों की फौज आ गई। भागो, भागो। पूरे नगर को चारों ओर से घेरने के बाद आरंभ हुई एक महानतम लूट। हुआ कत्लेआम। खून और सोना ही भाता है सीथियनों को। खच। लेकिन आज सब कुछ उतना आसान नहीं है। आओ आओ दरिंदो, सुसन सुझा देगी तुम्हारे गंदे चेहरे। धड़ाक। सुसन ब्लैक बेल्ट चैंपियन। आज की दरिंदगी महंगी पड़ेगी तुम्हें। यहीं। लेकिन सुसन का वो खेल अधिक देर तक नहीं चला। इसे मैं खूंटे से गाड़ दूंगा दीवार के साथ। आह, छोड़ दो मुझे शैतानों। आह।
बहादुर है तू, तेरा खून बुलगार की शराब को और नशीला कर देगा। नहीं, लेकिन ये क्या? माथा सीथियन का ही सुर्ख हो उठा खून से। चौंक पड़े थे खूनी सीथियन वो दृश्य देखकर। सुसन ने भी निगाहें उठाकर देखा अपने मददगार की ओर। क्या ये नागराज है जिसके जिस्म में वास करते हैं सैकड़ों सांप? नागराज, बहुत खून बहा चुके, बहुत कर चुके लूट, अब तुम्हारे खात्मे के लिए नागराज आया है। जवाब में बारूदी तीर लपके नागराज की ओर, लेकिन तुम्हारे तीरों का टारगेट बदल जाए तो नुकसान तुम्हारा ही है। लेकिन ध्यान रहे, नागराज का निशाना कभी नहीं चूकता। सर्प रस्सी पर झूलते नागराज का कहर भी देखा सीथियनों ने। नागराज की मौजूदगी में सुसन के लिए ये लड़ाई बेहद रोमांचक थी। नागराज संभलना, और सीथियन आ रहे हैं, पूरे शहर पर कब्जा है इनका, इन पर कब्जा करेंगे मेरे सर्प सैनिक। उफ, कौन है ये नागराज? सांपों का राजा नागराज। इसके सांपों ने हमें बंदी बना लिया है। नफरत से भरी चीख पड़ी सुसन, नागराज इन्हें जीवित मत छोड़ना, खून पीने वाले पिचास हैं ये। घबराओ नहीं, अब एक भी सीथियन घुड़सवार जीवित नहीं रहेगा। ठीक तभी नागराज और सुसन ने देखा एक आश्चर्य, बचो। ओह, ये क्या? नागराज के सामने प्रकट हुआ बुलगार का मानसिक चित्र। पहली बार किसी ने सीथियनों को कैदी बनाया है और मानसिक शक्ति के प्रहार से मुझे उन सीथियनों को उड़ाना पड़ा। नागराज की मानसिक शक्ति से टकराई बुलगार की मानसिक शक्ति। नागराज, तुम्हारे कारण आज मुझे अपनी सीथियन फोर्स के कुछ जवानों को मौत के घाट उतारना पड़ा। एक भयानक मौत के लिए तैयार रहना। मुझ इसे बुलगार की चेतावनी समझ नागराज, यही बुखारा में बनाऊंगा तुम्हारी कब्र। नागराज के मानसिक शक्ति से प्रत्युत्तर दिया बुलगार को। बुलगार, अब तुम और हंगामा नहीं मचा सकोगे रूस में। नागराज तुम्हें तुम्हारे सीथियन फोर्स सहित खत्म कर देगा। बुलगार की बाकी बची सीथियन सेना धूल भरी आंधी उड़ाती हुई गायब हो गई बुखारा से। उधर सुसन अभी तक हैरान खड़ी थी। नागराज, ये कैसा करिश्मा था? एकाएक बारूद की तरह कैसे फट पड़े सब कैदी सीथियन। सीथियनों का नेता बुलगार मानसिक शक्तियों का भी मास्टर है, लेकिन तुम कौन हो? तुम्हें बहादुरी के साथ सीथियनों से लड़ता देख अच्छा लगा मुझे। नागराज, मेरा नाम सुसन है। मेरे पिता बाटू खान बुखारा के सबसे बड़े व्यापारी हैं, सोने के, और मैं केजीबी की जासूस हूँ।
नागराज, अगर तुम ठीक वक्त पर ना आ जाते तो मेरा बचना मुश्किल था। अग, अ, अगर मैं तुम्हारे किसी काम आ सकूं तो मुझे खुशी होगी नागराज। सुसन, मैं सोने के सबसे बड़े व्यापारी तुम्हारे पिता बाटू खान से मिलना चाहूँगा। क्यों नहीं नागराज, मैं तुम्हें उनसे अवश्य मिलवाऊंगी। सीथियन बुलगार, आज की लूट का सोना देवता के खजाने में जमा कर दो सेनापति बागोरोब। सेनापति बागोरोब उस ज्वालामुखी की शक्ल के टीले पर चढ़ गया। सारा सोना खजाने में जमा कर दो। बुलगार के नशे से लाल आंखों से कहर टूट पड़ा कहर टूट पड़ रहा था। आज अब देवता बकोरा की पूजा होगी। सब सीथियन मकबरे में पहुंचे। बुलगार गला फाड़ कर हंसा। <laughs> नागराज, तुम्हारी मौत के बाद यहाँ जश्न होगा। नागराज को लेकर बाटू खान के सामने उपस्थित हुई सुसन। नागराज, इनसे मिलो, ये हैं मेरे पिता मिस्टर बाटू खान। नागराज, ओ, मुझे सुसन ने सब कुछ बताया है नागराज। मेरी बेटी की जीवन रक्षा करके आज तुमने मुझे भी मौत से बचा लिया। मेरी बेटी के अलावा इस दुनिया में मेरा कोई नहीं है नागराज। मैंने तो केवल अपना फर्ज पूरा किया है मिस्टर बाटू खान। नागराज, खूनी सीथियनों ने यहाँ आतंक मचा रखा है। सोने और खून के पिपासु सीथियनों से हमेशा डरे रहते हैं, हम जैसे सोने के व्यापारी। बुखारा में सीथियनों के आक्रमण के डर से मैंने तो अपने बंगले को छावनी ही बना दिया है। आज अगर सीथियन यहाँ का रुख करते तो जीवित ना बचते। और अचानक एक प्रकाश पुंज सा चमका। उफ, ये क्या, इतनी चमक! आंखें खुली की खुली रह गई तीनों की। चीख पड़ा बाटू खान। याकूत, बकोरा का जादू। नागराज, ये बकोरा के जादू का कमाल है। सीथियनों पर जब जब कभी संकट मंडराया, उन्होंने बकोरा की पूजा की और बकोरा ने उन्हें दिया एक शक्ति दूत याकूत, उस संकट से निपटने के लिए। लेकिन याकूत का यहाँ क्या काम? ये मुझे मारने आया है सुसन नागराज को। तूने ठीक कहा नागराज, बच याकूत के नुकीली नुकीली से। तुम। नागराज ना सिर्फ बचा बल्कि तीव्र गति से आते उस मन भर के नुकीलों को भी रोका। थम, ये वार तुझे उल्टा पड़ेगा याकूत। बचा नागराज का वार। कमाल का शक्तिशाली था याकूत। यही हाल करूंगा तेरा भी नागराज। गुस्सा आ गया याकूत को। याकूत को अपनी शक्ति दिखाने का दुस्साहस अब नहीं करेगा नागराज। उफ, ओह नागराज।
मुझे शीघ्र ही रोकना होगा। सुसन की तरफ अपना पांव बढ़ा लिया शैतान ने। नागराज बचाओ, चिल्लाया बाटू खान। नहीं याकूत, रुक जा शैतान याकूत, तेरी दुश्मनी मुझसे है। याकूत ने खींच लिया अपना पांव वापस। सरपरस्ती पर प्रचंड वेग के साथ लहराया नागराज। तब तक निकल गई सुसन मौत के मुंह से। याकूत ने हल्की सी चपत जड़ी नागराज को। नागराज तुम तो ठीक हो ना? तुम्हारे गाल से रक्त बह रहा है नागराज। मेरे घाव कुछ क्षणों में भर जाते हैं सुसन, लेकिन अब जो घाव मैं इसे दूंगा वो इसकी लाश के साथ सड़ेंगे। नागराज ने पत्थर को भी पिघलने वाली विष फुंकार फेंकी। याकूत की फूंक से फूंक से आंधी सी आ गई। ये विष फुंकार मुझ तक पहुंचेगी ही नहीं नागराज। बाटू खान और सुसन की आंखों में दिखाई पड़ी सर्वत्र चिंता ही चिंता। नागराज, ये शैतान हमें छोड़ेगा नहीं। चिंता मत करो बाटू खान, आज इसका पाला पड़ा है नागराज से। नागराज अब अपनी कौन सी शक्ति का प्रयोग करने वाला है। इस कहानी को यहीं समाप्त करते हैं। इसके आगे कहानी पढ़ेंगे इसके पार्ट टू में। तो मिलते हैं इसके दूसरे पार्ट में। तब तक के लिए बाय। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन का सेलेक्ट ज़रूर कर लेना। Thanks for watching my videos.